हेलो फ्रेंड्स, Madhu's kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ रसीला आंवला मुरब्बा बनाने का सबसे आसान तरीका बता रही हूँ। आप इसे स्टोर करके एक साल तक रख सकते हैं। मैंने आपके साथ मुरब्बा की कई सारी रेसिपी शेयर की है, पारंपरिक तरीके से कैसे बनता है, इंस्टेंट तरीके से कैसे बनता है। आप सबने इस वीडियो को बहुत ज़्यादा पसंद किया। पारंपरिक तरीके से जो मुरब्बा बनता है, इसे बनाने में दो से तीन दिन का टाइम लगता है और इंस्टेंट आंवला मुरब्बा बनाने में सिर्फ एक घंटे का टाइम लगता है। आज मैं जो रेसिपी शेयर कर रही हूँ ये इंस्टेंट आंवला मुरब्बा है, लेकिन ये मुरब्बा बनाने का सबसे आसान तरीका है। तो नॉर्मली लोग आंवले को गोंद करके बनाते हैं, तो बहुत लोगों को आंवला गूंदने में दिक्कत लगता है, उन्हें लगता है कि इसमें बहुत मेहनत पड़ रहा है। तो आज कच्चे आंवले को गूंदेंगे नहीं, बहुत आसान तरीके से बनाएँगे। सबसे पहले आंवले को गर्म पानी में डालेंगे और इसे डेढ़ से दो मिनट बॉयल करेंगे, इससे ज़्यादा नहीं करना है। सिर्फ इतना ही करना है कि आंवले का कलर चेंज हो जाए, आंवला थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। इसके बाद आंवले को पानी से निकाल लेंगे। जो आंवले का पानी बचेगा इससे आप बाल धो सकते हैं, आपके बाल भी काले होंगे। आंवला ठंडा हो जाए इसके बाद इसे एक फॉक की सहायता से गोद लेंगे। कच्चा आंवला गोदने में ज़्यादा दिक्कत होता है, लेकिन ये डेढ़ दो मिनट बॉयल कर देने से ये काम आसान हो जाता है। आंवला को गोदने के बाद इसे मैं कढ़ाई में डाल रही हूँ। इसमें चीनी डालेंगे, जितना आंवला है आप उतना ही चीनी लें। एक के जी आंवला लें तो एक के जी इसमें चीनी डालें। आपको मीठा ज़्यादा पसंद हो तो आप चीनी की मात्रा थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं। तो मैंने इसे एक घंटे के लिए ढक के छोड़ दिया था। इसके बाद गैस पे चढ़ाया है। गैस का फ्लेम मैंने लो किया है। लो फ्लेम पर इसे पाँच मिनट पकाया है। इसके बाद इसे मिक्स कर लेंगे। इसी तरह आप इसे लो फ्लेम पर ही पकाएं जब तक चीनी अच्छी तरह से मेल्ट ना हो जाए। ध्यान रहे इसमें पानी नहीं डालना है। आंवले का जो पानी होगा इसी से ये चीनी अच्छी तरह से मेल्ट हो जाएगा। आंवले को मैंने पंद्रह से बीस मिनट तक पकाया है। आप देख सकते हैं चीनी साठ सत्तर परसेंट मेल्ट हो चुका है। अब मैं गैस का फ्लेम हाई कर दे रही हूँ ताकि ये अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए। ये रसीला आंवला मुरब्बा खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। चीनी मेल्ट हो चुका है, आप देख सकते हैं चाशनी ये पतला दिख रहा है। अब गैस का फ्लेम मीडियम लो पर कर लेंगे और इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे। तब तक पकाना है जब तक आंवला और चाशनी का कलर अच्छी तरह से ब्राउन ना हो जाए। आप देख सकते हैं आंवला और चाशनी का कलर ब्राउन हो चुका है। इसे पकाने में चालीस मिनट का समय लगा है। अब मैं गैस को ऑफ कर दे रही हूँ। इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच काला नमक। आप बिना काला नमक का भी बना सकते हैं। काला नमक नहीं डालने से आप इसे व्रत में भी खा सकते हैं। आपको चाशनी ये पतला दिख रहा है, लेकिन ठंडा होने के बाद ये गाढ़ा हो जाएगा। तो मैं आपको आठ दस घंटे बाद दिखा रही हूँ। ये देखिए, चाशनी शहद की तरह गाढ़ा हो गया है। इसका मतलब आपका मुरब्बा बहुत ही अच्छा बना है। अगर आपका चाशनी पतला दिखे तो आप इसे दोबारा पका सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है आप सबको हमारी ये रसीला आंवला मुरब्बा की रेसिपी ज़रूर अच्छी लगी होगी। आपसे नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ बहुत जल्द मिलेंगे। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।